नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel home appliances Guruji में। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं microwave के microwave को कैसे यूज करते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम लेने जा रहे हो microwave, आपको कैसे यूज करना है तो आपको इस वीडियो में सारी जानकारी मिलेगी। चाहे कोई सा भी microwave हो, सबको एक तरीके से यूज कर सकते हो आप। मैं इस वीडियो में आपको बता दूंगा और जिस कंपनी के बारे में बता रहा हूँ मैं अभी ifb का microwave के बारे में बताऊँगा, इसको आप कैसे यूज कर सकते हो। और जो मॉडल है ifb का thirty B C five microwave नया मॉडल आया है अभी, इसको कैसे यूज करोगे आपको इस बताऊंगा इस वीडियो में। और क्या-क्या इसमें आप बना सकते हो वो भी सब बता दूंगा आपको। और microwave में कितने प्रकार के आते हैं वो भी आपको इस वीडियो में बता दूंगा, आपको किस किस टाइप के आते हैं, तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी। आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो बता देता हूँ, microwave तीन टाइप के आते हैं। एक सोलो आता है, एक ग्रिल आता है, एक आता है कन्वेक्शन। सोलो होता है खाना गर्म करने के लिए, जिसमें खाना गर्म करना है, मैगी चावल सब्जी वगैरह ये बन जाएगा आपका सोलो में। जो ग्रिल वाला होता है उसमें पिज़्ज़ा वीज़ा आपका बन जाएगा, केक बन जाएगी। और जो कन्वेक्शन होता है उसमें सारे काम होंगे, गर्म वाला भी काम होगा, ग्रिलिंग का भी होगा, और बेकिंग करना चाहो आप वो सारी रेसिपी का आप कन्वेक्शन मॉडल में बना सकते हो। जो भी ओवन के अंदर कुकिंग करते हो सारी आपकी इसमें हो जाएगी। और ये जो मॉडल है ये कन्वेक्शन ही है, इसमें सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे। चाहे कुछ भी आप बनाओ, पनीर टिक्का, चिकन ग्रिल करना आपने, या फिर केक बनाना है, सारी चीज़ें आप इस मॉडल में बना सकते हो। अब आपको मैं बता देता हूँ इसको कैसे यूज करना है। तो सबसे पहले आपको बता देता हूँ, microwave में, microwave के अंदर ही एक ये ग्लास ट्रे निकलेगी और एक ये रिंग निकलेगा, जो कि सबसे पहले नीचे आपने रखना है इसको। उसके बाद ये ग्लास ट्रे रखोगे। ये ग्लास ट्रे रखने के बाद में इसको प्रॉपर सेट कर देना है इसमें लॉक में, जिससे ये आराम से घूमता रहे। तो कोई भी चीज़ आपको बनाने से पहले सबसे पहले इसके ऊपर ही रख के बनाना पड़ेगा आपको, चाहे वो गर्म करो या चाहे ग्रिल करो, चाहे बेकिंग करो, कुछ भी करोगे इसमें ही रख के आपको करना पड़ेगा, तभी वो घूमता रहेगा ऑटोमेटिक, चारों साइड में कुक भी हो जाएगा। तो नॉर्मली इस पर इसको सेट करने के बाद आपने जैसे कुछ चीज़ गर्म करना है इस पर रख दो आप डायरेक्टली। उसको रखने के बाद आपने यहाँ से यहाँ से आप टाइम डाल दो। गर्म करना है तो तीस सेकेंड चालीस सेकेंड का टाइम सेट कर दो आप, और यहाँ से स्टार्ट कर दो। तो ऑटोमेटिक यहाँ पे टाइम भी ऊपर शो कर देगा और स्टार्ट हो जाएगा microwave, गर्म हो जाएगा, ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। और जब भी आप कोई चीज़ रखो उसी प्लेट के ऊपर, कांच वाले के ऊपर रख के आराम से आप यहाँ से सेट कर लो, कितना टाइम है, क्या चीज़ है, उस हिसाब से आप टाइम सेट करके स्टार्ट कर दोगे।
और अब आप अब आपको बता देता हूँ, ये जो माइ microwave इसमें आप ऑयल फ्री कुकिंग भी कर सकते हो। जैसे अपना एयर फ्रायर में आप जो काम करते हो वो आप इस microwave में कर सकते हो, क्योंकि इसमें दो हीटर लगे हुए हैं, ओ एफ सी हीटर भी है और नॉर्मल यूज करना चाहो नॉर्मल कर सकते हो आप, दोनों ऑप्शन मिल जाते हैं। जो पहला हीटर आपका वो नॉर्मल हीटिंग पे काम करेगा, जब आपको ऑयल फ्री कुकिंग करनी तो एस टू कर देना है आपने, दो बार बटन दबा देना है। तो यहाँ से आप सेट कर लेना जब ऑयल फ्री कुकिंग करनी है या आपने बेड डिफ्रोस्ट करना है, जैसे फ्रिज से कोई चीज़ आपने निकालनी है, नॉर्मल टेम्परेचर पे करना है तो डिफ्रोस्ट यहाँ से आपका हो जाएगा। और ये स्मार्ट चॉइस का मतलब है इसमें आपका रेसिपी पूरी लिखा हुआ होता है कि आप इसमें क्या-क्या बना सकते हो, तो वहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो कि क्या चीज़ हमने बनानी है, उसमें अपना टाइम और वेट डाल दो और उसके बाद आप स्टार्ट कर दो microwave को। ये सारी चीज़ आप इसमें बना सकते हो आराम से। तो जब भी आपको इसी पिज़्ज़ा या केक वगैरह बनाते हो, microwave को पहले प्रीहीट करना पड़ेगा। प्रीहीट करने के बाद ही आपको बनाना है कोई भी चीज़। ऑप्शन इसमें दे ही रखा है microwave ग्रिल कन्वेक्शन, आप यहाँ से ऑप्शन सेलेक्ट कर लो और उसके बाद आप स्टार्ट कर लो यहाँ से microwave को। टाइम भी सेट कर दो क्या चीज़ आप बना रहे हो उस हिसाब से। तो, तो जो भी कोई आप चीज़ बनाओगे पहले पावर लेवल सेट करो, कन्वेक्शन मोड ऑन करो, जैसे पिज़्ज़ा बना रहे हो तो कन्वेक्शन पे आप चला लो और यहाँ से टाइम डाल दो और स्टार्ट कर दो उसके बाद में आप। तो सिंपल तरीका है यूज करने का, कोई ख़ास इसमें होता नहीं फंक्शन यूज करने के लिए। तो गर्म करने के लिए मैगी चावल सब्ज़ी बनाने के लिए आपको कुछ छेड़ना ही नहीं है, डायरेक्टली आपने रखना उसमें अंदर microwave के, यहाँ से टाइम डाल दो और स्टार्ट कर दो। सिंपल यही यूज होता है ज़्यादातर घरों में। जब आप पिज़्ज़ा वीज़ा बना रहे हो तो आप कन्वेक्शन मोड पे बना सकते हो, तो उसमें आपको पावर लेवल भी सेट करना पड़ेगा और microwave को प्रीहीट भी करना पड़ेगा, तो आराम से आप यूज़ कर लोगे। तो अगर आप नया microwave यूज़ करते हो आराम से आप इसी तरीके से इंस्टॉल कर लीजिए और ख़ुद यूज़ कर सकते हो। Microwave के अंदर इसमें दो स्टैंड आते हैं पिज़्ज़ा वाले, अपने हिसाब से आप यूज़ कर सकते हो दोनों को। एक ट्रे भी आती है बेकिंग केक बनाने के लिए, अंदर ही निकलेगा microwave में ये दोनों मटेरियल, जिसको आपको ईजी हो जाएगा कोई भी चीज़ बनाओगे तो। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.